Hello and welcome, स्वागत है आपका SamajikGyan पे। आज हम civics का फर्स्ट चैप्टर करेंगे जिसका नाम है On Equality. Civics में आप ये जानते हैं कि किस तरह की राज्य व्यवस्था होती है, समाज जो है वो किस तरह से काम करता है, कौन-कौन सी सोसाइटीज़ हैं, कौन-कौन से संगठन ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो काम करती हैं लोगों के बेनिफिट के लिए। On equality में ये बताया हुआ है कि जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन है, आपका संविधान है, वो ये कहता है कि सबके सब लोग जो हैं, भारत में रहने वाले लोग, वो किसी भी धर्म जाति के हों, संप्रदाय के हों, किसी भी लिंग के हों, यानी औरत है, आदमी है या कोई भी है, तो उसको जो है इक्वली राइट मिला हुआ है हर चीज़ के लिए, वो समान है। तो समानता का अधिकार है सबको, हर आदमी को एक जैसा ही ट्रीट किया जाता है एज़ पर कॉन्स्टिट्यूशन। इस चैप्टर में आपको यहाँ बताया हुआ है कि ये देखिए यहाँ पे ये लोग हैं, मंजीत कौर टीचर हैं, तेजा सिंह ट्रेडर हैं, गिरीश राव स्टूडेंट हैं और कांता देवी डोमेस्टिक वर्कर हैं, सुजाता कुमारी डोमेस्टिक वर्कर हैं। तो ये काम वाली हैं, एक टीचर है, एक व्यापारी है, एक स्टूडेंट है। तो इनके कपड़ों से भी आपको फ़र्क पता लग रहा होगा कि कैसे कैसे क्या है क्या नहीं है। अब बात ये आती है कि equality है तो है कहाँ। Equality अगर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में है तो वो है वोट देने के लिए, ठीक है। अगर आप 18 साल के ऊपर हैं तो आपको इक्वली राइट है एक वोट देने का। कोई भी व्यक्ति जो भारत में रहता है, भारत का नागरिक है और उसकी उम्र 18 साल है तो वो एक वोट दे सकता है, अपनी सरकार चुन सकता है। इसको कहते हैं अडल्ट फ्रेंचाइज और हिंदी में कहते हैं सार्वभौम मताधिकार, वयस्क मताधिकार, ठीक है। तो अडल्ट फ्रेंचाइज में यहाँ पे ये दिखा रखा है कि भाई सुजा, सुजा है और एक उनके जो एम्प्लॉयर हैं वो दोनों एक ही लाइन में खड़े हुए हैं और वोटिंग कर रहे हैं। इसके अलावा उसको ये चीज़ समझ में नहीं आती है लेडी को कि कहाँ कहाँ हमको इक्वली ट्रीट किया जाता है, क्योंकि वो एक गरीब लड़की औरत है जो अपने बच्चे को बीमार है, जो उसको हॉस्पिटल ले जाना चाहती है तो उसके लिए वो पैसे मांगती है और उसको सरकारी अस्पताल में लंबी लाइन में खड़ा रहना पड़ता है। उसके बाद उसके बच्चे का ट्रीटमेंट होता है। और ये अकेले उसके साथ नहीं है, जो भी गरीब हैं जिनके पास पैसे नहीं है प्राइवेट हॉस्पिटल में जाने के लिए या उन डॉक्टर्स को घर पे बुलाने के लिए क्योंकि उनकी फ़ीस ज़्यादा है, तो वो लोग क्या करते हैं, ऐसे ही लंबी लंबी लाइनों में खड़े इलाज का इंतज़ार करते हैं। दूसरा, वो जहाँ रहती है वो भी बड़ी गंदी झुग्गी बस्ती है, तो इस वजह से भी उसका बच्चा अक्सर बीमार हो जाता है।
इक्वल राइट टू वोट, हमारे यहाँ पे क्या है, यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज है। इसका मतलब सबको एक वोट देने का राइट है। आप अमीर हैं, गरीब हैं, औरत हैं, आदमी हैं, हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, कोई भी हैं, आपको एक वोट देने का राइट है, आपका एक वोट जाएगा। इसके बाद आपका आता है नेक्स्ट उसमें अदर काइंड ऑफ equality, और क्या क्या equality आपको होनी चाहिए या देखते हैं आप। अब यहाँ पे बहुत सारे ये एक मैट्रिमोनियल कॉलम का दे रखा है कि alliance invited for thirty two M M S, five feet four inch fair beautiful girl working in I T company Mumbai from B E M B A boy working, कि किस तरह का लड़का हमें चाहिए। तमिल ब्राह्मण है, प्रोफेशनली क्वालिफाइड गर्ल चाहिए, गुप्ता बॉय है। तो इस तरह के मैट्रिमोनियल कॉलम्स जब आप देखते हैं तो ये कहने की बात है कि यहाँ पे equality कहाँ है। हर आदमी तो अपनी पसंद की चीज़ चाहता है, ये ऑब्वियस सी चीज़ है, इसमें कोई बुरा मानने वाली बात नहीं है। आप ये सोचिए कि एक व्यक्ति जिसने बिल्कुल भी कोई पढ़ाई लिखाई नहीं करी है, उसे किसी भी एक स्किल की नॉलेज नहीं है, है ना, मतलब बेसिक सी नॉलेज है, वो घर में साफ़ सफाई कर सकता है या गाय भैंस चरा सकता है या दूध निकाल सकता है, तो उसका काम क्या है कि वो यही काम कर पाएगा अच्छे से। अब आप उस व्यक्ति को उठा के अगर आप उसको बिठा दें कि भाई आप बैंक का काम संभाल लो, तो क्या ऐसा व्यक्ति बैंक का काम संभाल सकता है? नहीं संभाल सकता। जो बैंक का काम संभालेगा उसको एक क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, उसको एक ट्रेनिंग होनी चाहिए, उसको चीज़ों को चलाना आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे पैसे की मामला है। तो किसी का पैसा ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसने गलत एंट्री कर दी तो पूरा टाइम किसी का मेहनत का पैसा बेचारा ढूंढ रहा है, इधर उधर धक्के खा रहा है, ठीक है ना। तो जो व्यक्ति जैसा है, ट्रेडर है, व्यापारी है, व्यापार कर रहा है, पैसा लगा रहा है और पैसा कमा रहा है, ठीक है, तो यहाँ समाज में हमको equality देखने को नहीं मिलती। इसलिए नहीं मिलती क्योंकि सभी आदमी अलग अलग एजुकेशन क्वालिफिकेशन बियर करते हैं, अलग अलग वर्ग से आते हैं और उनका एक अलग इकोनॉमिक स्टेटस है, ठीक है। इकोनॉमिक स्टेटस का मतलब है कि जैसे आप मिडिल क्लास हैं, मिडिल क्लास में भी तीन वर्ग हो जाते हैं, एक लोअर मिडिल क्लास है, एक मिडिल क्लास है और एक अपर मिडिल क्लास है। अपर मिडिल क्लास जिनके पास गाड़ी है और दो एक यात्राएं कर लेते हैं, अगर कहीं जाना आना होता है तो वो शताब्दी वियर करते हैं, एक अच्छी ट्रेन और एरोप्लेन भी को वो अफोर्ड कर सकते हैं। तो इस तरह ये लोग आ गए अपर मिडिल क्लास में, उनका अपना घर है। मिडिल क्लास में वो लोग आ गए जो सरकारी जॉब करते हैं, उनके पास में अपने रहने के लिए घर है और कोई टू व्हीलर वाहन है, साइकिल है, बाइक है या आपका स्कूटर वगैरह है, स्कूटी है, ऐसी चीज़ें वो अफोर्ड कर सकते हैं। लोअर मिडिल क्लास में एक ऐसा पर्सन है जो मतलब सिर्फ अपने खाने की ज़रूरतें पूरी कर पाता है, अपने बच्चों को पढ़ा पाता है और उसका अपना घर नहीं है, वो रेंट पे रह रहा है और अपने घर के लिए कोशिश कर रहा है और वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करता है। बाकी लोग भी ट्रांस पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसके पास अपना कोई व्हीकल नहीं है, तो इसलिए वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करता है। तो ये मिडिल क्लास में भी आपको तीन वर्ग देखने को मिल गए। अब ये कहना कि सब कुछ एक जैसा है, एक समान equality है, यहाँ equality नहीं है। दूसरी चीज़, यहाँ पे एक वर्ड आया है दलित। दलित का मतलब होता है पिछड़ा हुआ, गरीब, ठीक है। इसमें यहाँ पे एक ओम प्रकाश वाल्मीकि हैं जिन्होंने एक किताब लिखी है जिसका नाम उन्होंने दिया है जूठन, और उन्होंने ये बताया कि मैं एक दलित परिवार से हूँ, तो मेरे साथ में स्कूल में बड़ी पार्शियलिटी की गई, मैंने पूरा स्कूल साफ़ किया गया, टीचर ने मुझे देखा, लेकिन फिर भी टीचर ने उस चीज़ को रोका नहीं कि ये भी और स्टूडेंट्स की तरह ही पढ़ेगा। मुझे अलग बिठाया जाता था, मेरे साथ में दोगला व्यवहार किया जाता था। यही सब इस कहानी में उन्होंने बताया है। फिर एक इसमें रेफरेंस दिया है मिस्टर एंड मिसेस अंसारी का कि जब वो जमा जब वो घर ढूँढने जाते हैं तो उनको जो लैंडलॉर्ड्स होते हैं वो उनको वहाँ पे रखना नहीं चाहते। जब उनको पता चलता है कि वो मुस्लिम कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो वो उनको वहाँ पे मना कर देते हैं। तो जो रेंट पे रखवाने वाला दलाल या डीलर है वो उनसे कहता है कि आप अपना नाम बदल लीजिए तो आपको मकान मिल जाएगा, ठीक है। तो ये दो एक इसमें यहाँ पे एग्जाम्पल दे रखे हैं। उसके बाद है आपका रिकॉग्नाइजिंग डिग्निटी। डिग्निटी क्या होती है? डिग्निटी होती है आत्मसम्मान, ठीक है। आप भीख मांग के खा सकते हो और आप कमा के खा सकते हो, दोनों चीज़ों में फ़र्क है। अगर आपके साथ में सेल्फ रिस्पेक्ट है, आप रिस्पेक्टफुल लाइफ डिज़र्व करते हो, तो आप मांगने में यकीन नहीं रखोगे, आप मेहनत करने में यकीन रखोगे और आप ये कोशिश करोगे कि मैं भाई मेहनत से जितना कमाऊँगा मैं उतने में ही अपना गुजारा करूँगा, मैं किसी की जेब नहीं काटूँगा या कुछ गलत काम नहीं करूँगा, किसी पे पत्थर नहीं फेंकूँगा। और अगर कोई मेरे आस पड़ोस में रहता है ऐसा व्यक्ति जिसने मेरी कभी मजबूरी में मदद की थी, तो मैं उसके बच्चों पे गर्दन पे चाकू नहीं चलाऊँगा। ये आपकी डिग्निटी वाली बात है कि आप में कितना सेल्फ रिस्पेक्ट और कितनी गैरतमंदी है और कितने आप बेगैरत हैं कि मदद करने वालों के आप किस तरह से उनको ट्रीट करते हैं। Equality in Indian democracy, constitution क्या कहता है आपको? कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि जितने भी लोग भारत में रहते हैं they all are equal before law. Equality before law है हमारे यहाँ पे, विधि के समक्ष समानता।
मगर क्या आपको ऐसा लगता है कि विधि के समक्ष समानता है? एज़ पर लॉ सभी लोग समान हैं। यहाँ पे अभी पिछले ही कुछ समय में आप देखो कि एक व्यक्ति को जो एक नॉर्मल आदमी है आपके हमारे जैसा, अगर उसको न्याय चाहिए तो उसको कई डेट्स मिलती हैं, कई बार उनको चक्कर कटाए जाते हैं, महंगे महंगे वकील करने के बाद भी उनके नंबर नहीं आते। उनके हाथ में क्या आता है, एक अगली डेट का झुनझुना आता है। लेकिन जैसे ही किसी पर्टिकुलर जगह पे जहाँ पे पर्टिकुलर कम्युनिटी रहती है वहाँ पे अगर कोई बुलडोज़र चलाता है तो कोर्ट रात में भी खुल जाता है। एक घंटे के अंदर, मतलब वहाँ बारह बजे या ग्यारह बजे कार्रवाई होती है और एक बजे जजमेंट भी आ जाती है कि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। तो क्या equality बिफोर लॉ है? एक कॉमन आदमी के लिए कोर्ट कई दिन, कई साल, कई महीने लगाती है किसी चीज़ को सुनने में, जजमेंट देने में नहीं। उसी के उलट अगर कोई टेररिस्ट है या कोई एंटी सोशल एलिमेंट है तो कोर्ट ढाई बजे भी रात में खुल जाती है। तो कहाँ है equality बिफोर लॉ? क्या लॉ के आगे सब बराबर हैं? कुछ लोगों को तो स्पेशल पैसेज मिल रहा है। इसी तरह से यहाँ पे दे रखा है सोशल इसमें कि जो दोपहर में खाना मिड डे मील का प्रोविज़न है सरकार ने शुरू किया है ताकि उन लोगों तक खाना पहुँच सके जिनको खाना नहीं मिल पाता है। यहाँ पे थोड़ा सा रेफरेंस दे रखा है कि अंबेडकर जी ने इसमें ये चीज़ कहा था कि सबको बराबर होना चाहिए, जो बराबर नहीं है उनको बराबरी पे लाए जाने की कोशिश करनी चाहिए। As per law, as per constitution, Ambedkar ji ने ये कहा था, भीमराव अंबेडकर ने, कि रिजर्वेशन होना चाहिए, सरकारी नौकरियों में रिजर्वेशन होना चाहिए और ये व्यवस्था दस साल तक लागू होनी चाहिए। जब आप भारत जो है वो स्वतंत्र हो जाएगा उसके बाद, और उसके बाद में इसको अगर सरकार देखती है कि इसको रिव्यू करने की ज़रूरत है तो इसे रिव्यू करना चाहिए, अदरवाइज़ इसको ख़त्म कर देना चाहिए इस प्रोविज़न को। तो इसके पीछे उनका लॉजिक ये था कि कम से कम अगर कोई सरकार ईमानदारी से काम करेगी आम जनता के लिए, पिछड़े हुए लोगों के लिए, तो दस साल काफ़ी बड़ा अरसा है, मतलब दो टेन्योर समझ लीजिए, दो टेन्योर और लगा लीजिए, बीस साल लगा लीजिए, लेकिन सत्तर साल के बाद में भी आज भी रिजर्वेशन है और आज भी लोग भूखे मर रहे हैं। आज भी लोगों के दिमाग में एक ऐसा हिसाब किताब बैठा हुआ है कि जो लोग अपने आप को बताते हैं हम दलित हैं, हम पिछड़े हुए हैं, रिजर्वेशन चाहिए, तो अगर रिजर्वेशन चाहिए तो इकोनॉमिक आधार पे होना चाहिए। अगर कोई गरीब है, नहीं अफोर्ड कर सकता, तो उसको पढ़ाई में और हर जगह पे उसकी क्वालिफ़िकेशन के हिसाब से उसको रिजर्वेशन देना चाहिए। लेकिन होता क्या है कि जिनके पास पैसा है बेशक उनके बच्चे काबिल हैं या नहीं है, लेकिन अगर उनके पास में पैसा है और वो दलित वर्ग से आते हैं तो वो उस चीज़ का एडवांटेज लेते हैं और उसकी जगह पे जिन्हें एक्चुअल में ज़रूरत होती है उन लोगों की मदद नहीं हो पाती। तो ये एक बहुत बड़ा एक डीमेरिट है इस चीज़ का कि जहाँ तक पहुँचना चाहिए उन लोगों को फ़ायदा किसी भी स्कीम का नहीं पहुँच पाता है। Issues of equality in other democracies और डेमोक्रेसीज़ में इस तरह का क्या प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ एक अफ्रीकन अमेरिकन उसका दे रखा है और यूएसए का दे रखा है। तो यहाँ पे मैं बता दूँ कि विदेशों में, फ्रांस में भी एक बार एक समय ऐसा था जहाँ लेडीज़ को वोटिंग करने का राइट नहीं था, इन लोगों को भी वोटिंग का राइट नहीं था। तो वोटिंग का राइट होने का मतलब हमें अपनी सरकार बनाने का हक है। और इनके लिए इन देशों में, मतलब विदेशों में बहुत बड़े आंदोलन हुए, कई टाइम, लंबे टाइम तक चलते रहे और उसके बाद जाके उनको वोट डालने का राइट दिया गया। यहाँ पे जैसे दे रखा है civil right movement, the civil right act in 1964 prohibited discrimination on the basis of race, religion and national origin. तो सोलह उन्नीस सौ चौंसठ में जब ये एक्ट पास किया तो उसने कहा कि भाई किसी के साथ में धर्म के आधार पर, कलर के आधार पर, जाति के आधार पर और वो किस नेशन से आता है, किस देश से आता है, इस आधार पर उसके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो ये इसके कुछ चैलेंजेस ऑफ डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी में भी कुछ चैलेंजेस हैं equality के लिए। No country can be describe as being completely democratic. There are always communities and individuals trying to expand the idea of democracy and push for the greater recognition of equality on existing as well as new issues. यहाँ पे ये चीज़ बताने की कोशिश की है कि जितनी भी डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ हैं उनमें समय समय पर लोगों के वेलफेयर के लिए डेमोक्रेसी के पीछे कि डेमोक्रेसी क्यों काम करती है, डेमोक्रेसी के लिए क्या फंडा बेसिकली चलता है, तो वो मैं आपको बता दूं कि डेमोक्रेसी की नींव क्या है, कल्याणकारी राज्य, वेलफेयर स्टेट। क्यों डेमोक्रेसी चाहिए? ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का वेलफेयर किया जा सके। इसके पीछे ये लॉजिक है। लोकतंत्र मतलब लोगों का तंत्र, लोग चुन रहे हैं और अपने में से चुन रहे हैं। तो जो लोग चुनकर आए हैं उनका ये धर्म बनता है, उनका ये काम बनता है कि वो जितने भी लोग हैं उनके वेलफेयर के लिए काम करें, उनको इक्वल करने के लिए काम करें, एटलीस्ट इसके लिए काम करें कि कोई व्यक्ति जो है वो भूखा ना सोए, उसके सर के ऊपर छत हो, उसके बच्चे को एजुकेशन मिले और बीमार होने पर उसको प्रॉपर ट्रीटमेंट मिले।
तो ये है आपका चैप्टर और इसके नोट्स मैं आपको दे देती हूँ। इस चैप्टर में ज़्यादा कुछ नहीं है, इधर उधर की कहानियाँ ही दे रखी हैं। इसको आप एक बार रीडिंग कर लेना अगर आपके पास बुक है तो। मेरे पास यही बुक है तो मैंने इसमें से आपको पढ़ के बता दिया कि इसमें क्या चीज़ बेसिक है। और क्वेश्चन आंसर्स के लिए आप नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए, मैं उसमें आपको क्वेश्चन नोट्स दे दूँगी और जब जो डाउनलोड का लिंक होगा उसमें नोट्स प्लस क्वेश्चन आंसर दोनों आपको मिल जाएंगे। Thank you, thanks for watching.